हाय, मेरा नाम है श्रेयांश और आप सभी का फिर से स्वागत है FlutterFlow के एक नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ज़्यादा जो हमारी रिक्वेस्टेड टॉपिक थी Google AdMob reward ad या फेसबुक ऐड कैसे लगाया जाता है FlutterFlow ऐप में, उसे हम लोग देखेंगे। और ये जो पार्ट होगा आप प्लीज़ इसको बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि ये पूरा कोडिंग का पार्ट होगा आपका। तो अगर थोड़ा सा मिस किया आप लोगों ने तो वो आपको फिर से एरर शो करने लगेगा, बहुत सारी दिक्कतें आ जाएंगी। तो इसके लिए आप वीडियो में पूरा बने रहिएगा। तो चलिए आज से वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए। हो सकता है मैं इसका इंग्लिश में सब टाइटल भी डाल दूँ। तो चलिए यहाँ से मैं एक प्रोजेक्ट क्रिएट करता हूँ। प्रोजेक्ट में हम लोग लिखते हैं यहाँ से, जैसे एड्स का है तो मैं एड्स लिख देता हूँ, क्रिएट ब्लैंक करता हूँ। एक, एक मिनट, ये आपका फोर लेटर का होना चाहिए। क्रिएट ब्लैंक करते हैं, यहाँ से स्किप करता हूँ क्योंकि हमें ये सब ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें शो करना है। तो हम सिंपली यहाँ पे लिखते हैं बटन, इसमें हम लोग डाल देते हैं अपना, मैं आपको सिंपली दिखा रहा हूँ, ठीक है, Interstitial Ads. मैं साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर दूँ इसकी, अगर यहाँ से साइज़ की बड़ी हो रही है तो ये रही साइज़ आपकी बड़ी हो जाएगी यहाँ से। ये आपका हो गया पहला, जस्ट इसको मैं डुप्लीकेट कर देता हूँ। ये दूसरा हो गया आपका, ये तीसरा, और डुप्लीकेट करना है चौथा। इसमें हम लोग देखेंगे गूगल AdMob का, ये admob का रहेगा आपका, admob, ये फेसबुक का रहेगा, ये मैं दिखाता हूँ, ये भी admob का ही रहने दूँ इसको। उसके बाद ये एफ बी का रहेगा, मतलब फेसबुक का आपका, फेसबुक, ये फेसबुक का वीडियो रहेगा, और ये आपका फेसबुक का रहेगा इंटरस्टिशियल का, एफ बी इंटरस्टिशियल, ठीक है। और मैं आज कर लेता हूँ कोड एक्सपोर्ट। अभी आपको कुछ नहीं करना है, मैं सिंपली ऐसे बता रहा हूँ आपको, मैं बताऊँगा प्रोजेक्ट में इंपोर्ट करके। तो मैं यहाँ से डाउनलोड कोड कर लेता हूँ। जब हम लोग वॉलपेपर ऐप में जब हम लोग एडवर्टाइजमेंट लगाएंगे तब मैं आपको पूरी तरह से बताऊँ किस तरह से उसे खोजा जाता है कि आपका यही टाइटल है, यहाँ पे ही इंटीग्रेट करना है उसे। मैं पहले इसको डाउनलोड कर लेता हूँ जल्दी से। एड वन डाउनलोड हो गया है और मैं इसको ओपन करता हूँ अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में। जब तक ये ओपन होता है हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ से हम लोग खोज लेते हैं गूगल AdMob का, Google AdMob Flutter. इस पर क्लिक करते हैं, हमें ये वाला पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो पैकेज इंस्टॉल करने के लिए आप सिंपली इंस्टॉलिंग पर क्लिक करना है, यहाँ से इसे कर लेना कॉपी इस चीज़ को। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर ऐसा कुछ दिख रहा है तो आप यहाँ से कट कर दो, इसको कॉन्फ़िगर कर दो, ओके। ये रन Flutter पब गेट दिखाएगा। अगर आपको ऐसे नहीं दिखता है ये तो मैं दिखाता हूँ आपको। टर्मिनल में ओपन करना, टर्मिनल में आने के बाद आप लिखना है यहाँ पे Flutter पब गेट कर देना यहाँ से। उसके बाद अगर ये आपको रीडमी वाली फ़ाइल मिलेगी तो आप इसको कॉपी करके यहाँ पे कर लेना पेस्ट। अगर तभी अगर एरर रिमूव नहीं होता है तो, जैसे हमारे में अब एरर रिमूव हो गया, लेकिन मैं फिर भी इसको कर दे रहा हूँ, ठीक है। एरर रिमूव हो गया है हमारा यहाँ से। अब मैं इसको ऐड करता हूँ, यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं इसको करता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद हम लोग अपने होम पेज पे आएंगे, जिस पेज पे थे हम लोग। ये रहा आपका विजिट का पेज। यहाँ चेक करेंगे हम लोग जो हम लोग बटन ऐड किए थे, जैसे ये आपका मिल जाएगा टेस्ट इंटरस्टिशियल AdMob. आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो। जैसे मेरा, मेरे पास ये वाला बटन है तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से मिल जाएगा आपको कोड इसका। यहाँ पे क्लिक करोगे आप तो ये वे कोड में आओगे, इस पर क्लिक करना तो आपको ये वाला कोड मिल जाएगा जिसमें लिखा होगा आपका इंटरस्टिशियल AdMob. तो ये रहा हमारा इंटरस्टिशियल AdMob और ये ऑन प्रेस, मतलब ये एक फंक्शन है ऑन प्रेस, जब इस पर प्रेस करते हैं तो ये वाला फंक्शन काम करता है आपका। इसको मैं सिमुलेटर में अगर रन हो जाए तो मैं रन करके दिखाता हूँ इसको। डिवाइस मैनेजर में आते हैं, यहाँ से आपको वर्चुअल डिवाइस आपकी है तो डिवाइस ऑन कर लेना यहाँ से आप। मैं यहाँ से रन करता हूँ, ये थोड़ा सा टाइम लेगा रन होने में क्योंकि ये भी असेंबल करेगा, बिल्ड करेगा, पूरा अपना रैपिंग करेगा उसका। ये प्रॉपर एक प्रोसीजर होता है तो उसको हमेशा ये फॉलो करता है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको। मैं फिर बताता हूँ कैसे क्या करना है आपको इसमें। एक बार आप इसको रन हो जाने दो, जो भी एरर होता है आपको यहाँ पे वो शो करेगा। मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दे रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इसे। ये कुछ एरर शो करेगा आपको, पर इस पर ध्यान ना देना आप। सीधे आते हैं, हमारा अभी फ्रेमवर्क बिल्ड हो रहा है। ये बिल्ड हो, ये देखो आप बिल्ड हो चुका है यहाँ से। अब इसे इंस्टॉल कर रहा है ये। अगर फर्स्ट टाइम आप रन करोगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा, अराउंड मेरे को दस मिनट ले चुका है ये। एक्सपेक्टेशन फॉल हो गया, क्या एरर था यहाँ पे, mobile S D K was in initialize incorrectly, ठीक है। आपको ये एरर शो करेगा, ठीक है। तो अब एरर को पहले हम लोग सॉल्व करते हैं क्योंकि हमने Flutter जो हमारा AdMob का पैकेज था उसको तो इंस्टॉल कर दिया था, बट हमने सेट नहीं किया था प्रॉपर तरह से। उसको सेट करने के लिए आपको कई सारे काम करने पड़ेंगे इसमें। आप सिंपली पहले आ जाना इसमें एंड्रॉयड में, उसके बाद ऐप में आना, ऐप में एस आर सी में आओगे, एस आर सी के बाद main, then Android main first dot dot X M L file होती है आप में, उसमें आ जाना आप। यहाँ पे आने के बाद आपको एक जब ये एरर शो करेगा, इसमें आपको लिंक, एक लिंक मिल जाएगी यहाँ से। मैं ओपन इन क्रोम करता हूँ, इसमें लिंक को उसमें मैं भेज दूंगा आपके कम्युनिटी सेक्शन में, या तो फिर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको इसे कॉपी करना है, अभी नहीं, इसको नहीं कॉपी करना है, ये वाली जो चीज़ है आपकी, मैं आपको एक टेस्ट आईडी दे दे रहा हूँ। सैम्पल आईडी हमारे पास ये है, मैं इसमें इसको पुट करूँगा यहाँ पे, वाई कर बी करता हूँ यहाँ से। फिर आपको जो ये चीज़ है इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपके पास ये मेटा डाटा होगा इस तरह से एप्लीकेशन फोल्डर के अंदर, मतलब ये अपनी आपकी एप्लीकेशन फ़ाइल है ये वाली, आपको दिखाता हूँ, ये वाली आपकी एप्लीकेशन फ़ाइल है, उसी के अंदर आपको रखना है जो ये मेटा डाटा है उसी के नीचे। ये मैं करता हूँ बी, ठीक है, ये आपका हो गया। ये रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे आप अपना पब आईडी डाल देना, जो आपको पब आईडी मिलती है यहाँ से, उसे डाल देना। उसके बाद इसको करते हैं कट यहाँ से हम लोग। अब आते हैं अपने बिल्ड डॉट ग्रेडल वाली फाइल, इसमें आएंगे। इसमें आने के बाद हम लोग सीधे ये वाला चीज़ कॉपी करेंगे ऑल प्रोजेक्ट का, इस पर कॉपी करेंगे इसको।
ये आपका रहा, ये वाला जो चीज़ है आपकी, ये देखो आप ये चीज़ मैच कर रही है ना आपकी यहाँ से, ठीक है। तो ये वाला मिसिंग है तो इसको हम लोग करते हैं कॉपी, यहाँ से करते हैं इसे पेस्ट। हम लोग पेस्ट करने के बाद नीचे आएंगे, इसको करते हैं कॉपी। अब ये आपका ऐप बिल्ड ग्रेडल फाइल वही है सेम, तो यहाँ पे आओगे आप जब, पहले किस में था ये हमारा ऐप में है और ये बिल्ड डॉट ग्रेडल ग्रेडल फाइल में, ठीक है। ये आपका बिल्ड डॉट ग्रेडल जो है ये एंड्रॉयड लेवल की फ़ाइल है, ये आपकी ऐप के लेवल की फ़ाइल है, ये रहा आपका ऐप लेवल फाइल। और यहाँ पे आपको आके इसको रखना है ऐसे डिपेंडेंसीज, एक मिनट में इसको करता हूँ कॉपी, सिर्फ इसी को रखना है हमें, तो इसको मैं करता हूँ कॉपी यहाँ से, इसमें रखता हूँ। अगर आप नहीं समझ पा रहे हो तो ऐसे समझो कि ये वाली जो फाइल, ऐसे आप मान लो इसको बंद कर दिया, ठीक है, इस पर जब आपने क्लिक किया है तो आपको ये बिल्ड डॉट ग्रेडल वाली फाइल मिल रही है, तो मतलब ये जो है ये एंड्रॉयड के अंदर आ रही है, ठीक है। आप इसको ओपन करोगे तो ये वाला मिल जाएगा। इसमें क्या रखना है आपको, बिल्ड स्क्रिप्ट रिपोजिटरी, मतलब ये वाली जो चीज़ रखा है उसे रखना है यहाँ पे। उसके बाद आपको ऐप में आना है, ऐप में जो आपकी ये बिल्ड डॉट ग्रेडल वाली फाइल है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इसको यहाँ पे पुट करना है जैसे ये वाला है। उसके बाद एक और काम करना है आपको, यहाँ पे आपका टारगेट एस डी के वर्जन जो है वो थर्टी वन है, तो आप इस पर जब क्लिक करोगे एंड्रॉयड स्टूडियो में हो अगर, तो आपको ये मिलेगा update target S D K version to thirty three मिल जाएगा। तो आप इस पर क्लिक कर देना, ये हो जाएगा, या तो आप मैनुअली अपने से थर्टी थ्री यहाँ पे डाल देना उसे। ये होगा कंप्लीट आपका। अब हमें कुछ नहीं करना है, अब सिंपली मैं इसको फिर से रन करता हूँ, देखता हूँ ये एरर, एरर रिमूव हुआ है या नहीं हुआ है। तो अब इसको करने के लिए मैं फिर से कट करता हूँ इसको, इसको भी कट करता हूँ यहाँ से, मैं यहाँ से फिर से रन करता हूँ इसको। वो आपकी बेसिक चीज़ है, उसे पहले आपको कंप्लीट करना ही होगा, नहीं तो ऐसे ही एरर शो करेगा आपको भी। अगर आप कभी ध्यान से इस डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ोगे, देखो आपको यहाँ पे मिल जाएगा कहाँ पे किस फाइल को रखना है। Configure in your project level, मतलब प्रोजेक्ट लेवल आपका क्या है, ये है एंड्रॉयड है, उसमें जो बिल्ड डॉट ग्रेडल वाली फाइल है, मतलब ये आपका एंड्रॉयड है और ये बिल्ड डॉट ग्रेडल वाली फाइल है। मतलब इसको मैं अगर बंद कर दूँ तो ये ऐसे रहा, ये इसके अंदर आ रही है, ठीक है। अब इसको बंद करोगे तो वो भी बंद हो जाएगी, इस तरह समझ लो आप। ये ग्रेडल नहीं आना, इसके अंदर कुछ भी करना है आप सिंपली ये वाली फाइल में जो प्रोजेक्ट लेवल की फ़ाइल है आपकी। उसके बाद ये app slash build dot Gradle है, मतलब ऐप के अंदर बिल्ड डॉट ग्रेडल है, उसको चेक करना है। ऐड your app ID, अब इसको डालना होता है हम लोग को main fetch dot X M L में, मतलब आपको वो मिलेगा एस आर सी के अंदर। मैं फिर से दोबारा ये सब चीज़ें बता दे रहा हूँ, ये S R C, S R C के अंदर मिलेगा ये। यहाँ पे आपको इसको पुट करना है, यहाँ पे आप अपना डाल देना आईडी। और ये अभी रन कर रहा है, तो अब इसको देखते हैं कब तक ये रन करता है, दो तीन मिनट ले लेगा मुझे लग रहा है ये। अब आप ये देखो यहाँ से हमारा जो ऐप था वो बिल्ड हो चुका है। मैं इसको बंद करता हूँ एक मिनट, इसको मैं बंद करता हूँ। और ये देखो आप, यहाँ से मैं अगर इसको बड़ा करूँ तो ये देखो आपको दिख रहा है ये पूरा। अगर नहीं दिखा मैं जूम करता हूँ इसको, ठीक है। ये आपका इंटरस्टिशियल ऐड का रहा बटन। अब मैं दिखाता हूँ किस तरह से आप चेक कर सकते हो कि ये बटन हम जब क्लिक कर रहे हो तो क्या हो रहा है वहाँ पे। अभी देखो ये प्रिंट होगा, मैं इस पर क्लिक किया, देखो ये देखो प्रिंट प्रिंट हुआ है। अगर मैं यहाँ पे कुछ चेंज करता हूँ, जैसे लिख दूँ Interstitial ऐड, तो मैं इसको फिर से रन करता हूँ। मैं इस पर फिर से क्लिक करूँ, देखो आपको यहाँ पे मिलेगा बटन प्रेस्ड Interstitial ऐड। तो अब हमें यहाँ पे Interstitial ऐड लगाना है Google AdMob का। तो इसको मैं करता हूँ फिर से छोटा यहाँ से, क्योंकि हमें इस पर काम करना है, तो मैं इसको कर देता हूँ छोटा यहाँ से। अब हम आते हैं अपने इस पर एग्जाम्पल में आएंगे। उसके बाद हमें इतने चीज़ को कॉपी कर लेना है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ सबको। ये कॉपी करोगे आप, उसके बाद जो ये आपका इनिट स्टेट होता है, इनिट का मतलब होता है इनिशलाइजेशन। जैसे ही आपका ये ऐप लोड होगा या तो ये पेज लोड होगा, तो जो चीज़ इसमें लिखी हुई है उसे इनिशलाइज कर देगा, मतलब उसे स्टार्ट कर देगा काम करने के लिए। तो मैं इसके पहले ही पेस्ट करता हूँ इसको। यहाँ पे आपका ज़्यादातर वेरिएबल पेस्ट होता है, तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ इसे। आप जब इस पर क्लिक करोगे तो आपको इंपोर्ट क्लिक नहीं करना है। जब आप इस पर माउस ले जाओगे अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में अगर हो आप तो, तो आपको ये दिखने लगेगा कि क्या चेंजेस हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक कर देना उसे, इससे आपका जो लाइब्रेरी है वो इंपोर्ट हो जाएगी admob वाली। अब आपका इनिट स्टेट है, इसमें आना है, इसको कर लेना है यहाँ से कॉपी। उसके बाद इसमें आना है, सबसे ऊपर रखना है इसे कि तुरंत ये इनिशलाइज हो जाए, सुपर डॉट इनिट स्टेट के नीचे इस पर रख देना है इसको। उसके बाद आपको इसको सीधे कॉपी करना है यहाँ से, इसको कर लेते हैं कॉपी यहाँ से हम लोग नीचे तक, शो ऐड में भी आ जाते हैं, क्रिएट Interstitial ऐड। उसके बाद हम लोग यहाँ तक कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे ये डिस्पोज से पहले तक कॉपी करते हैं यहाँ से, इसको यहाँ पे हम लोग पेस्ट करते हैं। अब जो एरर शो कर रहा है हम लोग वो देखेंगे। आपका एरर शो कर रहेगा प्लेटफॉर्म पे। प्लेटफॉर्म के लिए हम लोग कॉपी यहाँ पे इंपोर्ट लाइब्रेरी करते हैं। अब ये हमारा जो इंपोर्ट हुआ है इसके हम लोग आगे लिखेंगे एज प्लेटफॉर्म। इस पर हम लोग फिर से होवर करते हैं, ठीक है। ये अभी हमको इशू शो कर रहा है, तो इसको एक काम करते हैं, इसको हटाते हैं यहाँ से। आपके पास dot dart dot I O का एक होगा यहाँ पे, ये रहा dart आई ओ का है, तो इसको आप कर लो कॉपी यहाँ से। कॉपी करने के बाद सिंपली इसको यहाँ कर दो पेस्ट। अब जो एरर था वो हट गया होगा यहाँ से आपका। अभी ये एरर दिखा रहा है आपको, तो इसको भी आप कर लो ऐसे ऐड। मैं बड़ा करता हूँ इसको, दिखाता हूँ ऐड रिक्वेस्ट। जब करोगे आपको ये वाला मिल जाएगा चीज़, उस पर क्लिक कर दो। आपका मैक्स फेल लोड अटेम्प्ट दिखा रहा होगा, तो इसका कोई वेरिएबल नहीं बना है, तो यहाँ से कर देते हैं हम लोग क्रिएट अ वेरिएबल। तो इसको मैं करता हूँ कॉपी यहाँ से। कॉपी करने के बाद फिर मैं ऊपर आता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ बी इक्वल टू कर दो आप वन, और ये रहेगा आपका I N T, मतलब ये एक इंटीजर है, इसको ऐसे लगा देना। ये आपका वहाँ से भी एरर रिमूव हो गया। आप चेक करते हैं कौन सा एरर बचा, ये वाला एरर बचा होगा, तो ऐड रिक्वेस्ट में आएंगे, इसको कर लेंगे यहाँ से।
इस पर क्लिक करते हैं, ऐड रिक्वेस्ट में आते हैं, यहाँ हो जाएगा हमारा ये। ये हमारा बन के तैयार हो गया। अगर कहीं और एरर आ रहा हो तो मैं वो भी चेक कर लेता हूँ। नहीं, अब कहीं और एरर नहीं आ रहा है। ये हमारा अनयूज्ड इंपोर्ट है, तो जो अनयूज्ड इंपोर्ट होता है उसको आप यहाँ से हटा सकते हो। ये आपका हो गया। अब हम लोग आते हैं डिस्पोज में। डिस्पोज का मतलब होता है कि एक बार कोई चीज़ बिल्ड होती है और एक बार उसको डिस्पोज करना पड़ता है, नहीं तो वो एंड तक चलती रहती है, इसलिए उसको डिस्पोज हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो मतलब हमारा जब एक बार ऐड लोड हो चुका है, अब उसे हमें बंद भी करना है, तो ये डिस्पोज का फंक्शन काम करता है। और इसको लगाना ना भूलिएगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, ऐप बहुत ज़्यादा लोड लेगा आपका। इस पर आते हैं हम लोग डिस्पोज वाले फंक्शन में। ये रहा आपका डिस्पोज, मैं सबसे ऊपर रखता हूँ इसको, इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब करता हूँ यहाँ से सेव। सेव अभी नहीं करेंगे, रुक जाओ आप। उसमें हम लोग करेंगे ये जो हमारा बटन प्रेस था, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे, मतलब सेलेक्ट करते हैं इसको, कट करते हैं। अब यहाँ लिखते हैं शो रिवार्ड ऐड। अब हम लोग करते हैं इसे सेव। ये अब हॉट रिस्टार्ट हो रहा है अपना। अगर ये काम नहीं करेगा तो आप एक बार इसको पूरी तरह से रिस्टार्ट कर देना, क्योंकि बहुत बार इशू आ जाता है। आप मैं इस पर क्लिक करता हूँ, नहीं अभी नहीं हुआ तो मैं इसको फिर से हॉट रिस्टार्ट करता हूँ। यहाँ से रिस्टार्ट कर रहा है ऐप को, ये रिस्टार्ट हो चुका है पूरी तरह से यहाँ पे। अब ओके, ये रिस्टार्ट हो रहा है। मैं फिर से इस पर क्लिक करता हूँ। Attempt to show reward before loaded, अच्छा मतलब रिवार्ड ऐड शो नहीं कर रहा आपका, ये शायद इमुलेटर है तो इसलिए नहीं शो कर रहा हो। ये ये ऐसा दिखा रहा है कि आपका रिवार्ड ऐड जो था वो लोड नहीं हुआ है, उससे पहले आप शो कराना चाह रहे हो उसे। तो एक काम करते हैं, हम लोग के पास जो हमारा रिवार्ड ऐड था मैं इसको ज़ीरो ही करता हूँ, फिर से सेव करता हूँ इसको। और जो आपका रिवार्ड ऐड है इन सबको मैं कॉपी करके यहाँ से ऊपर रख देता हूँ कि जल्दी लोड हो जाए ये। फिर से ये रिफ्रेश हो रहा है, मैं इस पर फिर से क्लिक करता हूँ, ये आपका ऐड शो कर रहा है। देखो आप टेस्ट ऐड मिल गया है। एक्चुअली होता है ये, जितना आप इसको ऊपर रखोगे उतना सही रहता है ऐड लोड होने में। गॉट इट करते हैं। ये आपका इमुलेटर चल रहा है इसलिए बहुत ज़्यादा स्लो चलेगा ये। रिवार्ड ग्रांटेड हो गया। मैं इसको करता हूँ कट यहाँ से। और दूसरा मैं शो करता हूँ आपको, जो दूसरा था हमारा इंटरस्टिशियल ऐड का था, AdMob इंटरस्टिशियल। मैं नीचे आता हूँ यहाँ पे, ये रहा आपका इंटरस्टिशियल का। सो चेक करता हूँ, इंटर शो इंटरस्टिशियल ऐड है ये आपका, ये रहा आपका। ऐसे मैं इसको करता हूँ कॉप, वो रिलोड करता हूँ एक बार। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, सॉरी हम लोग शायद उसी को हमने एडिट कर दिया, नहीं एडिट नहीं किया, हम लोग दूसरे पर आ गए हैं AdMob इंटरस्टिशियल ऐड पे। अब इस पर क्लिक करते हैं हम लोग, देखते हैं हमारा शो करता है कि नहीं करता है। वेरिफिकेशन ऑफ वाइड, ओके चलो ये भी आ गया आपका।
ये भी देखो आपका ऐड शो कर दिया है। अब इसको हम लोग करते हैं बंद यहाँ से। अब हमारे पास क्या बचा है, इंटरस्टिशियल का रिवार्ड ऐड, ठीक है। अब हम लोग इसी में आते हैं फिर से, सो इंटरस्टिशियल ऐड में था तब हम लोग लिखते हैं शो इंटरस्टिशियल रिवार्ड ऐड, मतलब रिवार्ड ऐड भी आता है अब इंटरस्टिशियल फॉर्म में। अब मैं आज करता हूँ सेव इसे। सेव करने के बाद मैं फिर से इस पर क्लिक करता हूँ, देखता हूँ रन करता है कि नहीं करता है। देखो आप ये रन कर रहा है यहाँ पे, मैं इसको करता हूँ यहाँ से कट, ठीक है। आपका ये पूरी तरह से रन कर रहा है। अब हम लोग को देखना है फेसबुक ऐड। तो फेसबुक ऐड के लिए आपका सेम प्रोसीजर होगा। फेसबुक ऐड के लिए आप आ जाओ Facebook, Facebook ad, ads Flutter, इसमें आ जाएंगे हम। यहाँ से मैं एक पैकेज इंस्टॉल करूँगा, इस पर क्लिक करके, जैसे मैंने आपको बताया पहले भी पैकेज इंस्टॉल करना, यहाँ से करेंगे इंस्टॉल इसे। ये इंस्टॉल हो चुका है आपका, ठीक है। अब मैं फिर से इसमें आता हूँ, एग्जाम्पल में आता हूँ। एग्जाम्पल में आने के बाद आप सिंपली आ जाना यहाँ पे। ये आपका बूलियन फंक्शन है, मतलब आपका ट्रू या फॉल्स का फंक्शन है। आपको इसको लाना है यहाँ पे रख देना है, जो आपका ये था इसके नीचे रख दो आप। उसके बाद आप नीचे आ जाओ, ये आपको रखना है, ये आपको मैं बताता हूँ कैसे आपको जनरेट करना है इसको। इसको कॉपी कर लो पहले आप, मतलब इसे कॉपी करना है आपको, तो यहाँ पे कर लो कॉपी। कॉपी करने के बाद आप इसको भी यहाँ पे रख दो, यहाँ से कर लेना कॉपी आप लोग। मैं इसलिए कॉपी करके बता रहा हूँ, मैं कोड नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, नहीं तो आप लोग बहुत परेशान रहोगे कि कैसे आपको इसको लिखना है, क्या लिखना है। तो इसलिए मैं सीधे कॉपी करके बता दे रहा हूँ आपको। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इंपोर्ट कर लेता हूँ जो फेसबुक की हमारी लाइब्रेरी है। ये भी है रिवार्ड ऐड की लाइब्रेरी, मैं इंपोर्ट करता हूँ इसको। अभी देखना अभी सब एरर रिमूव हो गया है। अब जो ये वाला बचा था चीज़ हमारे पास, जो मैंने ये छोड़ी थी, ये इसको आप कर लोगे कॉपी, जैसे है वैसे नहीं पेस्ट करना है। अब आपको आना है आपकी मेन वाली फाइल, जो मेन डॉट डॉट होती है, डॉट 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 फाइल जो होती है आपकी, उसको यहाँ पे रखना है और यहाँ पे लिखना है await, A W A I T, await. अभी के लिए आप इसको हटा दो, मतलब इस पर आप क्लिक कर दो, इंपोर्ट करो लाइब्रेरी, अभी इसके लिए इसको हटा दो आप और सिंपली इसको रन कर दो।
अभी आपको यहाँ पे एक आईडी मिल जाएगी, मैं वो आईडी दिखाता हूँ आपको। मैं इसको अगर रन करूँ यहाँ से, ये रन हो रहा है, थोड़ा टाइम लेगा ये। जब आप कोई लाइब्रेरी इंपोर्ट करते हो तो आप एक बार हॉट रिलोड कर दो इसे, हॉट रिस्टार्ट करो यहाँ से इसको। एरर शो कर रहा है आपका यहाँ पे unexpected missing plugin implementation not found, load कर चुके थे, अब हमें शो करना है। तो आप नीचे आओगे, ये आपका रहा इंटरस्टिशियल का, ये रहा रिवार्ड का, कर लेना यहाँ से कॉपी से। फिर से हम लोग होम पेज में आते हैं, जिस पेज में हमको इसको लगाना है। नीचे आते हैं, जहाँ पे हम लोग सबसे नीचे में आएंगे, ये जो आपका ये रहा, यहाँ से डिस्पोज के थोड़ा सा ऊपर सबसे पहले, तो मैं इसको करता हूँ नीचे, यहाँ से करता हूँ वी, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एफ बी का, इसको भी लिखता हूँ एफ बी का, क्योंकि नंबर आपका जो नाम था वो सेम हो जा रहा था। ठीक है, अब हमको डिस्पोज भी करना है इसे, तो डिस्पोज करने के लिए आप सिंपली ऐसे उसमें कर रहे थे, उसमें इसमें भी आपको ऐसे ही डिस्पोज करना होता है इसको। आप चाह इसमें शायद डिस्पोज ना करना पड़े, बट डिस्पोज हमेशा ज़रूरी होता है। मैं चेक कर लेता हूँ एक बार इसको, नहीं डिस्पोज नहीं कर रहा है ये इसको किसी को, फिर हमको भी डिस्पोज नहीं करना है कुछ भी। मैं फिर से इसको हॉट रिस्टार्ट करता हूँ यहाँ से। मुझे लग रहा है कि ये एमुलेटर है हमारा, तो हो सकता है ये आईडी जनरेट ना करे, बट अगर आप अपने फ़ोन पे चला रहे हो तो आपको आईडी जनरेट करना ज़रूरी होता है। मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे लिखता हूँ फेसबुक वीडियो का, तो ये रहेगा आपका सो एफ बी रिवार्ड एड। मैं इसको करता हूँ सेव, ये हमारे पास था, सेव करता हूँ। हमारे पास कोई आईडी जनरेट नहीं हुई है, तो मैं फिर से एक बार क्लिक करता हूँ इस पर, देखता हूँ क्या शो करता है। मैं मैं इस पर क्लिक करूँ, अगर रिस्टार्ट करता हूँ थोड़ा सा इसको भी फिर से एक बार, इम्प्लीमेंटेशन नॉट फाउंड, ठीक है। मैं एक बार इसको बंद करता हूँ क्योंकि आपका ये प्लगइन एक मैंने इंस्टॉल किया है तो वो इशू शो कर रहा है, वो फेच नहीं कर पा रहा उस प्लगइन को, तो आप एक बार रिस्टार्ट कर देना अगर ऐसा कुछ दिखाए कि इम्प्लीमेंटेशन नॉट फाउंड करके। फिर से रन करना आप लोग इसको, मतलब फिर से पूरा नया ऐप रीबिल्ड करना। यहाँ से आप लोग उसको टर्मिनेट कर सकते हो जो ऐप, ऐप चला रहे हो फिलहाल में, और उसको फिर से रीबिल्ड कर, रीबिल्ड कर सकते हो आप। दोबारा रन करेंगे यहाँ पे। जब भी आपको ऐसा कुछ दिखाए कि इम्प्लीमेंटेशन नॉट फाउंड करके, तो आप हमेशा ध्यान रखना कि आपका जो प्लगइन आपने वो किया था, इंस्टॉल जो किया था, वो फेच नहीं कर पा रहा सिस्टम, तो आप उसको फिर से दोबारा स्टार्ट कर दो। देखिए आपका जो ऐप इंस्टॉल कर रहा है उसे, अब ये हो गया आपका ऐप इंस्टॉल। यहाँ से अगर हो सकता है शायद अब ये आईडी दिखा दे जो आपकी आईडी होती है, यहाँ पे मिल गई आपकी टेस्ट आईडी, ये रही आपकी टेस्ट आईडी। कॉपी करता हूँ इसको मैं, हमको क्या लिखना था आप यहाँ से देख सकते हो टेस्टिंग आईडी करके, तो आप यहाँ पे लिख देना टेस्ट आईडी बी कर देना, उसके बाद इसे टेस्टिंग आईडी लिखना इसका।
अब इसको मैं फिर से एक बार करता हूँ रिलोड। जब भी मैं आपको हॉट रिलोड बोलूँ तो आपको इस पर क्लिक करना है और हॉट रिस्टार्ट का मतलब होता है यहाँ पे। अब मैं इस पर क्लिक करूँ वीडियो ऐड पे, reward ad not yet loaded. अच्छा, मैं यहाँ से इसको अपने डिवाइस में रन करता हूँ सीधे, क्योंकि हो सकता है कि एमुलेटर पे चल रहा है इसलिए वो रन नहीं कर रहा हो प्रॉपर तरह से। आपको इससे पहले का अगर दिखाऊँ जो मैंने ऐप बनाया था, वो जो वॉलपेपर वाला हमारा ऐप था, ये था मुझे लग रहा है वो। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ आपका, तो अभी देखना शायद ये इसमें हमने रिवार्ड ऐड लगाया हुआ था और इसमें वो रन कर रहा था प्रॉपर तरह से, क्योंकि हमारा पुराना वाला ऐप ओपन हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। चेक करते हैं कि क्यों रन नहीं हो रहा है। हमारे पास जो टेस्टिंग आईडी थी वो हमारी चेंज होगी और चेंज होने के बाद हमारी टेस्टिंग आईडी जो है आपको यहाँ से मिल जाएगी। ये रही हमारी टेस्टिंग आईडी। मैं फेसबुक का चेक कर लेता हूँ, फेसबुक आपको शुरुआत में ही मिल गया होगा। ये रहा आपका टेस्टिंग आईडी। इसको करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद मेन डॉट dart पे आता हूँ, ये मैं यहाँ से इसको एंटर कर देता हूँ। फिर से मैं हॉट रिलोड करता हूँ यहाँ से। चेक क्लिक करते हैं फेसबुक ऐड पे। देखो इसमें भी वही चीज़ दिखा रहा है कि रिवॉर्ड ऐड, चलो ये तो रन कर गया आपका, ठीक है, ये आपका रन कर दिया यहाँ से। वीडियो ऐड पे क्लिक करते हैं, अभी उसका ऐड लोड नहीं हुआ है, बट ये वाला चल रहा है, मतलब लोड हो रहा है, ठीक है। बस जो वीडियो ऐड है वो थोड़ा सा टाइम लेता है लोड होने में। यहाँ से अगर मैं इंटरस्टिशियल पर क्लिक करूँ तो ये भी
This is a rewarded video test ad. Nice job loading it. I'm gonna go fire the reward callback for you.
आप इस तरह से आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Bye bye, have a nice day.